Hlo friends, welcome in to my channel shyam ki rasoi। कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स? फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ हरी मिर्च का चटपटा अचार। यह बहुत ही चटपटा बनता है और ये बहुत ही टेस्टी भी बनता है। तो ये वाली अब सर्दियाँ हैं, सर्दियों में ये मोटे वाली हरी मिर्च आती है, तो हम इसका ही अचार बनाएंगे। ये ये तीखी भी नहीं होती है और ये बहुत ही टेस्टी बनती है। जब आप एक बार इस तरह का अचार बना कर खा लेंगे तो बार-बार इसी तरह का अचार बनाना चाहेंगे। यह बहुत ही अच्छा लगता है। तो देखिए अब हम बनाएंगे फ्रेंड हरी मिर्च का अचार। देखिए कैसे बनाते हैं। ये इसके लिए मैंने ये 200 ग्राम के करीब हरी मिर्च ले ली है। इनको मैंने अच्छी तरह से धो लिया है और इनको मैंने पोंछ भी लिया है अच्छी तरह से। इसको अच्छी तरह से पोंछना है, गीलापन नहीं रहना चाहिए इसमें। तो ये मैंने ये मोटी मिर्च ली है, ये तीखी भी नहीं होती है। इन्हें इस वाले अचार को बच्चे भी आराम से खा सकते हैं। और ये हम अचार बनाएंगे। देखिए कैसे बनाते हैं हम। तो सबसे पहले मैंने हरी मिर्चों को काट लेना है। तो देखिए फ्रेंड, हम इनको काटते हैं बीच में से, हम इनको बीच में से देखिए इस तरह से हम इनको काट लेंगे फ्रेंड। तो फ्रेंड देखिए ऐसे हमने इनको काट लिया है। और इसमें जो ये बीज होते हैं ना, इनको हमें निकालना नहीं है, क्योंकि इसमें ये जो मोटी मिर्च होती है ना, इनमें इतनी ज़्यादा बीज नहीं होते और ये तीखे भी नहीं होते हैं। तो इसी तरह से हम इनको सारी हरी मिर्चों को काट लेंगे फ्रेंड। ये ये बिल्कुल भी तीखी नहीं होती और सर्दियों में स्पेशल इस तरह की हरी मिर्च आती है मोटे वाली, ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो एक बार आप ज़रूर इसको बना के देखें। तो इसी तरह से मैं सारी हरी मिर्चों को काट लूँगी। तो देखिए फ्रेंड, मैंने ये सारी हरी मिर्च काट ली है। तो फ्रेंड, अगर आप मेरी वीडियो पर नए आए हैं तो वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मैंने एक बाउल ले लिया है, उसमें दो चम्मच के करीब मैंने बड़ा चम्मच धनिया पाउडर ले लिया है और एक चम्मच मैंने ये अमचूर पाउडर लिया है और आधा चम्मच के करीब मैंने ये जीरे का पाउडर लिया है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच सौंफ का पाउडर। सौंफ का पाउडर आप ज़रूर लें। और ये आधा चम्मच के करीब ही मैंने काली मिर्च का पाउडर ऐड कर लिया है और इसमें थोड़ा सा मैंने काला नमक ऐड किया है और ये वाइट नम सफ़ेद नमक भी ऐड किया है। ये अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप ऐड कर लें। अब इनको जो ये मसाले हैं ना सारे, इनको हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो ये मसाले जैसे जो मैंने बताए हैं, आप इसी अकॉर्डिंग मसालों को डालेंगे तो आपकी ये जो हरी मिर्च का अचार है ये बहुत ही अच्छा बनेगा और बहुत टेस्टी बनता है ये। तो इसी तरह से आप देखिए, आप जो ये मसाले हैं ना, मैंने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। इनको बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि सारे मसाले आपस में एक दूसरे से मिक्स हो जाएं। तो मैंने अब ये गैस पर एक पैन रख लिया था।
उसमें मैं ये सरसों का तेल डाल लूँगी। ये हरी मिर्च फ्रेंड सरसों के तेल में ही बनती है, उसमें ये बहुत टेस्टी बनती है। अगर आप सरसों का तेल नहीं लाइक करते हो तो आप दूसरा ऑयल भी ले सकते हैं। तो मैंने ये एक बड़ा चम्मच के करीब इसमें सरसों का तेल डाल लिया है। इसे गर्म हो जाने पर अब मैं इसमें आधा चम्मच के करीब हींग डाल दूँगी। गैस को मैंने लो रखा हुआ है ताकि हींग एकदम हमारी जले ना। हींग डालकर अब इसे मिक्स कर लेंगे। जैसे ये थोड़ी सी भुन जाएगी, अब मैं इसमें फ्रेंड बेसन डाल लूँगी। मैं ये हरी मिर्च का अचार बेसन से बनाऊँगी। बेसन से इसकी बाइंडिंग बहुत अच्छी होती है। तो दो चम्मच के करीब मैंने ये बेसन डाल दिया है। गैस को मैंने लो किया हुआ है। तो इनको बेसन को डालकर हमें इसे बेसन को अच्छी तरह से भून लेना है। गैस को लो लो ही रखें। लो गैस पर ही लगातार चलाते हुए आप इसे भून लें। इसे भूनने में फ्रेंड दो मिनट के करीब टाइम लगता है। जैसे ये भून जाता है, इसमें खुशबू आने लग जाती है। तो देखिए, और थोड़ा सा घी भी रिलीज हो जाता है। देखिए, अब इसका कलर भी चेंज हो गया है और हल्का सा इसने घी भी रिलीज कर दिया है। बस इसी तरह से हमें ये बेसन को भूनना है। इसका कलर भी अब चेंज हो गया है। बस इसी कंडीशन तक हमें इसको भून लेना है। जैसे ये भून जाएगा फ्रेंड, अब इसमें हमने जो ये मसाला मिक्स किया था ना, उसको हम इसमें डाल देंगे। मसाला डालने से से पहले फ्रेंड मैंने गैस को बंद कर दिया था। बंद गैस पर ही हम इसको डाल देंगे। डालकर हमें इसे मिक्स कर लेना है। इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है, जिससे ये हमारा ये मसाला और बेसन है ना, ये जो इसमें थोड़ी गांठें हैं, ये सब इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो जानी चाहिए। मतलब ये एक बिल्कुल एक जैसा हो जाना चाहिए। इसे लगातार इसी तरह से हमें बिल्कुल मिक्स कर लेना है। फ्रेंड, मेरे मेजरमेंट के अकॉर्डिंग आप एक बार इस मिर्च के अचार को बनाकर देखें, आप खुद कहेंगे कि ये बहुत ही टेस्टी बना है। आप सब्जी खाए बिना, सब्जी के बिना भी आप रोटी को खाएंगे तो भी बहुत टेस्टी लगेगा आपको ये। तो देखिए, इसी तरह से हमने ये सारा अच्छी तरह से फ्रेंड मिक्स कर लिया है। अब ये हमारा बेसन और मसाला मिक्स हो गया। अब मैंने एक बाउल ले लिया है। बाउल में ये जो मसाला था ना, इसे हमें ठंडा कर लेना है। ठंडा कर लेने के बाद मैं इसमें जो बाउल है, इसमें इस मसाले को ऐड डाल दूँगी। तो देखिए, इसे हमें इसमें डाल देना है। इसे हमें सारे को नहीं डालना। अब इसमें से जो आधा है ना, आधे को हम इसमें डालेंगे और आधे को हम इसको बचा कर रखेंगे। इसे हम बाद में यूज करेंगे आधे को। तो देखिए, अब मैं जो ये मिर्च का जो मिर्च मैंने काटी थी ना, उसमें ये मसाला भर लूँगी। तो देखिए फ्रेंड, आप भी इसे एक एक करके मिर्च को उठाकर इस मसाले को भर लें। तो धीरे धीरे करके आप इसको इसको एकदम मतलब बहुत ज़्यादा नहीं दबा के नहीं भरना, बस इसे हल्का हल्का भरना है, जैसे हमारी मिर्च ये फील हो जाए। तो इसी तरह से देखिए मैं दूसरे भी को भी भर लेती हूँ। आप इसे स्पून की हेल्प से भी कर लेते, कर सकते हैं, पर मैं इसे हाथ से ही करती हूँ। मुझे ये इसे हाथ से ही अच्छा अच्छा लगता है करना और ये अच्छी तरह से इसमें फील भी हो जाता है। तो इसी तरह से मैं ये सारे जो मिर्च है ना, सारी मिर्च को मसाला इसमें डाल लूँगी। तो देखिए फ्रेंड, आप भी इसी तरह से एक बार बना के ज़रूर देखें। तो देखिए मैंने सारी मिर्चों में मसाले को अच्छी तरह से फील कर लिया है। अब हम इसे, जो ये मिर्च है ना, इनको अब हम फ्राई करेंगे। तो उसके लिए मैंने ये गैस पर कढ़ाई रख ली है और उसमें मैंने एक बड़ा चम्मच के करीब सरसों का तेल ही डाला है। सरसों के तेल में ही बहुत अच्छी बनती है। अब जो ये मिर्च का तैयार की थी हमें, हमने जो उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। और गैस को हमें अब तेज़ ही रखना है, गैस को हमें लो नहीं रखना, नहीं तो ये मिर्च हमारी थोड़ी गली गली सी हो जाती है। यानी तेज़ गैस पर ही दो तीन मिनट के लिए हमें इसे भून लेना है। तो देखिए इसे लगातार चलाते हुए हम इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। जैसे हमारी हल्की सी सॉफ्ट हो जाएगी, हम इसे बिल्कुल सॉफ्ट नहीं करना, बस हल्की सी ही इसे भूनना है। तो देखिए जैसे देखिए देखिए आप देख रहे हैं ना, ये अब भून गई है, इनकी स्किन थोड़ी सी हल्की सी चेंज हो गई है। बस इसी तरह से हमें लगातार चलाते हुए इसको भून लेना है। तो मैं देखिए अब आपको दिखाती हूँ कि हल्की सी ये भुन गई है। तो देखिए जैसे मैं निकाल के दिखाती हूँ आपको, तो देखिए इसी तरह से ये तैयार हो गई है। देखिए दोबारा दिखाती हूँ आपको। देखिए जैसे ये भुन गई है ना, बस ये हल्की सी एक तरफ से, बस इतना ही हमें इसको भूनना है, इससे ज़्यादा ही हमें इसको नहीं भूनना है। तो देखिए अभी हम तैयारी हो गई है। बस इतना भुन जाने के बाद ना अब इसमें हम ये जो मसाला हमने जो बचाया था ना, थोड़ा सा मसाला हमने जो उसमें मिर्च में भरा था और बाकी जो हमने बचाया था ना, वो इसमें हमें ऐड कर देना है। फ्रेंड्स ये मचा मिर्च का अचार है ना, ये इंस्टेंट होता है, ये पंद्रह बीस दिन के करीब हम इसे आराम से फ्रिज में रखकर इसे आराम से चला सकते हैं। तो देखिए इसी तरह से हम इसे भून लेंगे। ये मसाले की कोटिंग हो जाने के बाद ये बिल्कुल अच्छी तरह से कवर हो जाएगी और ये बिल्कुल एकदम परफेक्ट मिर्च तैयार होगी। तो देखिए इसी तरह से अब हम, मैंने गैस को बिल्कुल लो कर दिया है। लो गैस पर ही इसे हमें दो मिनट के लिए भून लेना है। अब गैस को बंद कर दिया है मैंने। बंद गैस करके मैंने इसमें आधा चम्मच नींबू का रस ऐड किया है। नींबू का रस भी आप इसमें ज़रूर ऐड करें, नींबू के रस से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब गैस हमारी ये बंद ही है, बस इसको हल्का सा लगातार चलाते रहें जिससे ये मसाला हमारा ये अगर नीचे से कढ़ाई गर्म होगी तो नीचे से लगेगा नहीं। बस उसके बाद हमें इसे एक मिनट के लिए लीड लगाकर ढक रख देना है, जिससे ये जो स्टीम में जो ये मिर्च में हल्का फुल्का कच्चापन होगा या मसाला मिक्स नहीं हुआ होगा तो वो मिक्स हो जाएगा। बस एक मिनट ही हमें इसे लीड लगा कर रखना है। गैस हमारी बंद है, ये ध्यान रहे फ्रेंड। तो देखिए एक मिनट हो जाने पर मैंने इसे लीड को उतार दिया है और इसे अच्छी तरह से दोबारा से हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो देखिए अब फ्रेंड हम इसे करते हैं सर्व। तो कैसी लगी आपको ये? तो देखिए तैयार हो गई है, कितनी अच्छी लग रही है ना, एकदम टेम्पटिंग लग रही है। तो आप इसे ज़रूर बनाएँ और अगर आपको ये पसंद आए बनाने के बाद कमेंट करके मुझे बताएँ कि कैसी बनी है। और अच्छी लगे तो आपको अपने फैमिली और फ्रेंड से भी इसे ज़रूर शेयर करें। तो देखिए मेरा तो मन कर रहा है कि मैं जल्दी से फुल्के से इसको खा लूँ। आप इसे पूरी से, पराठे से या रोटी से, जिससे भी आपका मन करे आप उससे बना के खा सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें मेरे फ्रेंड फ्रेंड्स और चैनल को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में कुछ नई रेसिपी के।